वाईगूर जी का खालसा वाईगूर जी की फते बहुत सारी संगदें मैसेज एवी आहे हं देया कि असी गुरूबानी बैट दे बैठ के पाड़ साक़ दे जहां कि असी जमीन दे बैठ के पाड़ साक दे चौंकडा लाके देखो जेता तो आड़े को चोंकडा लाके जमीन ते तुसी पढ़ साकते हैं ते बहुत ही वदिया गाल है गिया पर जोदो उसी गुरु का अरजाना जा गुरु ग्रन साब जी दे चरनाच बेठे हुने या ता हमेशा गुरुबानी जडिया ओ जमीन ते बैठ के चोंकडा मार के ही पढ़नी चाहिदी है गिया ते जेना नों हेल्थ इश्यूज है गिया ओ ता डेफिनेली चोंकडा मारी नी साख दे है गिया पर काल सब तो वडिये है गिया के तो अड़नों गुरुबानी पढ़ दे हुना तो अड़ा मन उस पर मातमा ना जूड़ना चाहिदा या डाजन्ट मैटर तुसी कित्ते बिठे है गेए a पर जदों तुसी करे अपने गुरुबानी पढ़ दे आप davon चियर दे काँछ दे कीटे बैठके भी पढ़ सकते आपर ओ हेगा कि जे तुसी गुरुबानी दी कोई विचार कोर रहे है गे उन्नों तुसी समझ रहे हैं कि गुरुबानी दी विद मेनिंग अर्थ दे नाल है ना जो तुसी एक परमातमा दे नाल अपनी तार जोड़नी है गिया ठीक है जहां तुसी पजन बंदगी करने सिमरन करना है गा मूल मंतर दा पाठ करना है गा उस टाइम तो अड़ी एक फोक परमातमाना होना चाहिए ओन डपेंड़ी कि नेनी बंदगीदि तिंदी या क्यों कि टे वी बैठ जाना कि उना दी जडiedी रू जड़ा माने और मातमानी जोड़ना है गैंग जड़ी सु अरिशल यहीर और से पूर्य कुष्याधोन अर्णि०्धी में टुश्येधि कहि गर्ण किते भी बेठे होन। चाहे योः किचंदे वेचे खाना भी बनादे होन। तामि उन्हादा परमात्मा दे नाल मान जुड़या हो दाया। हुन तुसी गुरबानी खड़े होके भी बानी पाड़ साकते हैं गया। ये तुआ डे मान दी हुन सारी अवस्था है गया। जे हुन तो अड़ा तुसी थल्ले चौंकडा मारके बेठे हैं तो अड़ा मान उस परमातमा ना जुड़िया ही नी उस अकाल पुरख ना जुड़िया ही नी फिर तुसी किते भी बेठे हैं उदा कोई तो अनू फैदा नहीं हैगा सु माननू समझोना हुन दाया माननू टकोना हुन दानू फाडफाड के उत्थे ल्याना हुन दाया कि ता कि यो हो पज्जाफिरेना